हेलो दोस्तों, मेरे चैनल sukh samridhi upay में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं ऐसे उपाय लेकर आई हूँ जिसके करने से आपको बहुत ही विशेष फल मिलेगा। कोई भी परेशानी हो, आर्थिक तंगी हो रही हो या कोई कोर्ट कचहरी हो, वैवाहिक संबंधी परेशानी हो, कोई भी परेशानी हो, उसका एक ही अचूक ऐसा उपाय है दोस्तों, अगर आप शनिवार को करते हैं तो आपको विशेष फल मिलता है। दोस्तों, ये जो होते हैं हमारे ग्रह कमजोर होने की वजह से होती हैं परेशानियां, और कहते हैं जो शनि, शनि देव जो होते हैं वो सारी परेशानियों का हल करते हैं। दोस्तों, आज मैं उसी के बारे में आपसे बताऊंगी। video उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आगे video मिलती रहे। कमेंट में जय माँ Lakshmi दोस्तों जरूर लिखिएगा। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में व्यक्ति के जीवन से जुड़ी हर समस्या का समाधान बताया गया है। इसके चलते बहुत से लोग अपनी हर परेशानियों का समाधान ज्योतिष शास्त्र में ही ढूंढते हैं। वहीं आज के समय में हर किसी के जीवन में कोई ना कोई परेशानी तो होती ही है। ऐसे में व्यक्ति उसके कई उपाय करता है। अक्सर आप में से बहुत से लोग काले धागे का भी सहारा लेते ही होंगे। आपने पहले लोगों को कहते सुना होगा, दादी मामा पहले बोलते थे, जो बड़े लोग थे कि काला कपड़ा मत पहनो, काला कपड़ा पहनना शुभ नहीं होता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं काले रंग की जो बहुत ही ज़्यादा शुभ होती हैं और जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर होती हैं। दोस्तों, जैसे काला टीका, काला टीका जो होता है बच्चों के लगाया जाता है, वो बुरी नज़र को से बचने के लिए लगाया जाता है। काला धागा भी बुरी नज़र से बचने के लिए पहना जाता है। और जो ये काला रंग होता है दोस्तों, वो हमारी जो नकारात्मक शक्तियां हैं उनको अप-, अपनी अंदर अवशोषित कर लेता है और उससे जो हमारे प्रभाव पड़ते हैं वो बुरे, वो उनको हटाता है। दरअसल काला धागा शनि ग्रह से संबंधित भी होता है। वहीं कई लोग इस दोष से बचने के लिए काला धागा बांध लेते हैं, लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि इसे बांधने से पहले कुछ बातें हमें जरूर याद में रखनी चाहिए। दोस्तों, कहते हैं जब किसी को बुरी नज़र लगी हो तो उसको काला धागा बांधने से वह दूर हो जाती है। अगर हम उसको काला धागा बांध देते हैं, जो बुरी नज़र होती है वो उससे कोसों दूर चली जाती है। पुराने समय में लोग अपने बच्चों को बुरी नज़र से बचने के लिए काला टीका, जैसे मैंने बताया, लगाते थे और हाथ और पैरों में काला रंग के जो धागे होते थे वो बांधते थे, जिससे हमारा बच्चा बुरी नज़र से बचा रहे। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, बता देती हूँ कि किस जगह आपको काला धागा बांधना है और किस जगह आपको बांधने से आपको विशेष लाभ होने वाला है।
दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं, यदि आप जैसे कि काला धागा होता है, अगर आप पैरों में बांधना चाह रहे हैं अपने, तो आपको क्या करना है दोस्तों, काला धागा ले लीजिए आप, सवा मीटर का काला धागा खरीद लाइए और उसे अभिमंत्रित करना है आपको, अभिमंत्रित करना है, आपको बोलना है ओम समे शनिश्चराय नमः। याद रखें, सवा मीटर आपको धागा लाना है, 108 बार आपको ओम सम शनिश्चराय नमः ये आपको बोलना है। दो ही उपाय मैं आपको बताऊंगी, केवल एक अपने बांधना है और एक अपने घर में बांधना है। इससे ही दोस्तों आपके घर में नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। आप बाहर भी कहीं कदम रखेंगे ना, आप पर बुरी शक्तियों का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और आप जो राहु केतु का जो बुरा प्रभाव होता है, ग्रह जो होते हैं हमारे, जो हमारे ग्रह हमें डगमगा देते हैं, वो आप उन चीज़ों से बचे रहेंगे। दोस्तों क्या करना है आपको, 108 बार आपको बोलना है ओम सम शनिश्चराय नमः, ओम सम शनिश्चराय नमः, ओम सम शनिश्चराय नमः। इस तरह का जाप करते हुए 108 बार बोलकर आपको 9 गांठें बांधनी है, सिर्फ 9 गांठें बांधनी है आपको। अगर आप पुरुष हैं तो आपको दाएं हाथ में बांधना है, अगर आप स्त्री हैं तो आपको बाएं हाथ में बांधना है। याद रखें आपको अभिमंत्रित करना है। कोई भी आप हनुमान जी की मूर्ति के सामने बैठ जाइए अपने घर में और एक सरसों के तेल का दिया लगा कर बैठें जब आप अभिमंत्रित कर रहे हो इस धागे को। और याद रखें दिशा आपकी उत्तर ही हो, जब आप मुख करके बैठे हैं वो ईशान कोण ही हो, उत्तर दिशा ही हो या फिर पूरब दिशा हो, इन दोनों में से आप कोई भी दिशा ले सकते हैं। पूरब दिशा हो तो और भी अच्छी है। तो आपको उसके बाद ये धागा अभिमंत्रित कर लेना है पूरा, जैसे मैंने बताया है। और अगर आप पैर में बांधना चाह रहे हैं तो आप पैर में भी बांध सकते हैं। और ऐसे ही स्त्री जो हैं वो बाएं पैर में बांधेंगी और जो पुरुष हैं वो दाएं पैर में बांधेंगे। इस तरह से आप ज़रूर बांध कर देखिए, बहुत ही ज़्यादा लाभ होगा दोस्तों। बहुत ही अचूक उपाय है, ज़रूर करके देखिएगा। दूसरे उपाय की भी बात कर लेते हैं दोस्तों। घर में हम क्या उपाय कर सकते हैं जिससे हमें विशेष लाभ हो और हमारे घर में नेगेटिविटी नहीं आए और हमारे घर में माँ Lakshmi का वास हो। दोस्तों जो राहु केतु का प्रभाव होता है उसी से ही हमारे घर में जो परेशानी आने लगती है। अगर हम शनि देव का धागा अगर अपने घर में बांध देते हैं तो हमको विशेष लाभ होता है। वो धागा आपको कैसे करना है दोस्तों, शनिवार का दिन बेहद ही खास होता है हनुमान जी का, और ये शनिवार का दिन हनुमान जी और शनि देव को समर्पित होता है। आपको क्या करना है, सवा मीटर धागा लाना है आपको दोस्तों। ज्योतिष के अनुसार कुंडली में अनुग्रह, जो अनुकूल ग्रह हैं हमारे, उनकी दशा और प्रतिकूल जो ग्रह हैं उनके दोष के निवारण के लिए हमें काले धागे का जरूर उपाय करना चाहिए। जैसे कि शनिवार के दिन काले धागे को हनुमान जी के पैरों का सिंदूर लगाकर आपको क्या करना है, जो हम मैंने बताया है धागा लेना है और हनुमान जी के किसी भी मंदिर में पहुंच जाइए। लेकिन ध्यान रखें कि मंदिर एकांत हो, आपको ये चुपचाप ही कार्य करना है। कहते हैं जो गुप्त कार्य होता है वो करके अगर आप उपाय करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा चमत्कारिक फल देखने को मिलते हैं। तो हमेशा जो भी आप उपाय कर रहे हो याद रखिए कि गुप्त उपाय हो, आपको कोई देखे नहीं, ना ही आपको किसी को बताकर करने हैं ये उपाय। और इसके बाद आपको हनुमान जी के मंदिर जाना है, उस सवा मीटर काले धागे को ले लीजिए और हनुमान जी के मंदिर में जो पैरों का सिंदूर होता है वो उठाकर आपको उस पर लगा देना है और उसमें दोस्तों नौ गांठें आपको मंदिर में छिपा कर मारनी है, किसी को कोई देखे ना, इस तरह से आपको नौ गांठें उसे बांधनी है। अब उससे आपको क्या करना है, घर के मेन गेट पर लाकर लटका देना है। आप देखेंगे कुछ ही समय में आपको चमत्कारिक लाभ देखने को मिलेंगे। जरूर करिएगा उपाय, बहुत ही अचूक उपाय हैं। तो नेगेटिविटी होती है वो बिल्कुल भी हमारे घर में नहीं आती है। आपने देखा होगा जो नींबू होते हैं, नींबू मिर्च जो लगाते हैं वो काले धागे में ही क्यों लगाते हैं, जिससे हमारे घर में बुरी शक्तियां ना घुसें, हमारे घर में किसी की नज़र ना लगे, या हमारे घर में जो राहु केतु के जो प्रभाव हैं, शनि के प्रभाव हैं, वो ना हो। तो इस तरह से आपको ये धागा हमेशा, जैसे घरों में बहुत से लोग नहीं बांधते हैं नींबू मिर्च, तो इस तरह से अगर हम धागा लटका देते हैं सिंदूर से लगा हुआ, तो बुरी शक्तियां तो आपके घर में नहीं आएंगी और आपके घर में नेगेटिविटी जब नहीं आएगी तो वहाँ पर उस माँ Lakshmi का वास अवश्य ही होगा। चमत्कारिक उपाय हैं, जरूर करके देखिएगा। बहुत ही अचूक उपाय मैंने बताए हैं दोस्तों, क्योंकि ये कुंडली के जो शनि ग्रह हैं वो उसके प्रकोप को भी कम करता है। जो शनि की जो दशा होती है, जो हमारे द्वार से आती है, प्रवेश द्वार से आती है, उसको वो वहीं रोक लेता है काला धागा। दोस्तों काला धागा मतलब आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए पहना जाता है और काले धागे का जो मैंने उपाय बताया है, इससे करने से जातक पर Lakshmi जी का आशीर्वाद बना रहता है। दोस्तों इतना ही था video में। video पे लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जो आगे video मिलती रहे कमेंट में जय माँ Lakshmi दोस्तों जरूर लिखिएगा। जय माँ Lakshmi.